दोस्तों, आज हम ऐसे ग्रंथ के बारे में जानने वाले हैं जो 125 साल पहले कंपोज किया गया था, Atmasiddhi Shastra, जिसे रिकमेंड किया है रतन टाटा जी ने, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने, सुपरस्टार अमिताभ बच्चन जी ने, स्पिरिचुअल गुरु दलाई लामा जी ने, बीके शिवानी जी, श्री श्री रविशंकर जी, इन्फोसिस के को फाउंडर नंदन नीलेकानी, साइंटिस्ट रघुनाथ माशेलकर जी और इन जैसे बहुत सारी महान हस्तियों ने यह ग्रंथ रचा है। महावीर भगवान के पद चिन्हों पर चलने वाले इनलाइटेंड गुरु Shrimad Rajchandra जी ने। इस ग्रंथ के टोटल 142 वर्सेस है, यानी कि पद है। यह ग्रंथ काव्य रूप में लिखा गया है और Shrimad Rajchandra जी ने यह ग्रंथ केवल 28 साल की उम्र में लिखा और वो भी सिर्फ डेढ़ घंटे में, सिंगल सिटिंग में उन्होंने यह ग्रंथ कंप्लीट किया था। इस ग्रंथ का अंग्रेजी संस्करण और हर पद का स्पष्टीकरण किया है Shrimad Rajchandra मिशन धर्मपुर के फाउंडर पूज्य श्री राकेश भाई जी ने, जिस संस्करण के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हेलो दोस्तों, myself Shriniwas Marathe, motivational speaker, mindship trainer और आपका अपना दोस्त। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, मेरे इस चैनल पर ज़्यादातर मैं माइंड, बॉडी एंड सोल से संबंधित किताबों का रिव्यू करता हूँ, समरीज आपके लिए लेकर आता हूँ। इस महान ग्रंथ का रिव्यू करने के पीछे मेरा सिर्फ इतना ही मकसद है कि आप इस किताब को पढ़ने के लिए प्रेरित हो जाए और अपने आत्मसिद्धि के लिए, अपनी स्पिरिचुअल यात्रा में जो भी समस्याएं आती है उसका आप निराकरण कर सके। दोस्तों, इस महान ग्रंथ का जो मेन उद्देश्य है वह है अपने आत्मा के जो मूलभूत सत्य है, स्पिरिचुअल सत्य है, उनके बारे में बताना। लेकिन वो जो छह सत्य Shrimad Rajchandra जी ने बताए हैं वो समझने से पहले हमारा फाउंडेशन, मन का फाउंडेशन बहुत सॉलिड होना चाहिए। और वो छह सत्य बताने से पहले Shrimad Rajchandra जी ने पहले जो पद है उसमें हमारे मन का फाउंडेशन सॉलिड बनाया है ताकि वो छह सत्यों को हम बहुत अच्छे तरह से समझ सके। तो वो वर्सेस आपको पहले जरूर पढ़ने चाहिए। तो आइए जानते हैं हमारे आत्मा के छह सत्य के बारे में। सबसे पहला सत्य है Soul exist, यानी कि आत्मा है। अगर आपको स्पिरिचुअल यात्रा में आगे बढ़ना है तो सबसे पहले आपको ये सत्य पता होना चाहिए कि आत्मा है और उसके लिए आपका मन कन्विंस भी होना चाहिए। इस ग्रंथ में Shrimad Rajchandra जी ने बहुत खूबसूरत तरीके से बताया है। पहले तो सत्य बताया है आत्मा का, उसके बाद उस सत्य से रिलेटेड साधकों के मन में क्या समस्याएं आती है, क्या डाउट्स आते हैं, क्या प्रॉब्लम्स आते हैं, क्या सवाल आते हैं, उनको बताया है। और उसके बाद बहुत ही लॉजिकली, बहुत ही गहराई से उनके उन डाउट्स को, उस सत्य के प्रति जो उनके डाउट्स है उनको क्लियर किया है। तो सबसे पहला सत्य राजचंद्र जी बताते हैं कि आत्मा है, Soul exist. तो साधक के मन में यह सवाल आता है कि आत्मा है, ये हमारा मन मानने के लिए तैयार नहीं होता है। हम कैसे मान ले कि आत्मा है, क्योंकि वो दिखाई नहीं देती है, हमारी आंखों से वो दिखाई नहीं देती है और नहीं किसी भी सेंस के द्वारा वो महसूस होती है।
चलो ठीक है, कुछ बातें जो हमारी आंखों से दिखाई नहीं देती है लेकिन हम उनको महसूस तो कर सकते हैं। बाकी सेंस से, जैसे हवा है उसे हम देख नहीं सकते लेकिन महसूस तो कर सकते हैं, और इसलिए मानने में आसानी हो जाती है कि हवा है। उसी तरह से आत्मा हमें दिखाई नहीं देती है, हमारी आंखों से दिखाई नहीं देती है, तो हम ये कैसे मान ले कि आत्मा है। जैसे पॉट है, क्लॉथ्स है, ये जो सॉलिड चीज़ें हैं ये हमें दिखाई देती है तो हम मान लेते कि हाँ ये चीज़ें हैं, लेकिन आत्मा दिखाई नहीं देती है तो हम ये कैसे मान ले कि आत्मा है। तो Shrimad Rajchandra जी बहुत खूबसूरत तरीके से बताते हैं। वो कहते हैं कि आत्मा है लेकिन हम उसे अपनी आंखों से नहीं देख सकते, क्योंकि आत्मा खुद देखने वाली है, हमारी आंखें देखने का काम नहीं करती है, वो जस्ट इंस्ट्रूमेंट है। वो जो चैतन्य है हमारे अंदर, वो जो आत्मा है वही देखने का काम करती है। क्योंकि जब शरीर में वो चैतन्य नहीं होता है, जब हम मर जाते हैं, तब वो आंखें अगर खुली भी रही, उस मुर्दा शरीर की आंखें खुली भी रही, तो वो तो देख नहीं पाता है, क्योंकि जो देखने वाला था, जो चैतन्य था, वो तो शरीर से जा चुका है। क्योंकि आत्मा खुद देखने वाली है, इसलिए हम आत्मा को देख नहीं सकते। हमारे आंखें जो है उनके अंदर नोइंगनेस की क्वालिटी नहीं है, जानने की क्वालिटी नहीं है। जानने की क्वालिटी तो सिर्फ और सिर्फ आत्मा में है, और नहीं हमारे किसी भी और सेंस में नोइंगनेस की क्वालिटी है। वो जस्ट इंस्ट्रूमेंट है और हमारी आत्मा ही देखती है इस संसार को, और हमारे सारे जो सेंसेस है बाकी उनके द्वारा हमारी आत्मा ही महसूस करती है। और इसलिए ना तो हम आत्मा को देख सकते हैं और न ही उसे महसूस कर सकते हैं। जैसे कोई सॉलिड चीज़ है, बर्तन है, क्लॉथ्स है, उन्हें हम देख सकते हैं, हम उन्हें जान सकते हैं। तो Shrimad Rajchandra जी कहते हैं कि जिनको हम जान रहे हैं उनका एग्जिस्ट हम मान्य करते हैं, तो जो जानने वाला है, जो नोअर है, उसका एग्जिस्ट तो हमें मानना ही पड़ेगा। आत्मा एग्जिस्ट करती है, आत्मा है। दूसरा सत्य राजचंद्र जी बताते हैं, सोल इज एटर्नल, यानी कि आत्मा शाश्वत है। जब इस सत्य के बारे में राजचंद्र जी बताते हैं तो साधकों के मन में एक सवाल आता है कि आत्मा शाश्वत है, यानी कि ना तो उसका जन्म हुआ है ना तो उसका मृत्यु हुआ है, वो शाश्वत है। ये मानने के लिए मन तैयार नहीं होता है। आत्मा शरीर के साथ जन्म लेती है और शरीर के साथ ही डिस्ट्रॉय हो जाती है, ये बात समझ में आती है। या फिर आत्मा मोमेंटरी है, कुछ एक पल में उसका अस्तित्व होता होगा लेकिन बाद में उसका अस्तित्व नहीं रहता है। तो Shrimad Rajchandra जी बहुत खूबसूरत तरीके से बताते हैं कि आत्मा शाश्वत है। अगर आत्मा मोमेंटरी होती, अगर आत्मा कुछ पल के लिए ही होती और उसके बाद डिस्ट्रॉय हो जाती, खत्म हो जाती, तो उसके अंदर स्मृति कभी भी नहीं होती, क्योंकि जो चीज़ ऑलरेडी डिस्ट्रॉय हो चुकी है अगले पल में उसके साथ वो पिछली स्मृति कैसे क्या रह सकती है। क्योंकि जब हम बूढ़े हो जाते हैं तब भी तो हमें बचपन की बहुत सारी बातें याद रहती है। और इतना ही नहीं, Shrimad Rajchandra जी सांप का एग्जाम्पल देते हैं, स्नेक का एग्जाम्पल देते हैं। स्नेक जन्म से ही गुस्सा करना और डसना जानता है। क्यों? क्योंकि पिछले जन्मों का जो संस्कार उसके आत्मा पे हुआ है वो बरकरार है। या फिर जो ट्विंस पैदा होते हैं, जुड़वे पैदा होते हैं, वो एक ही पेरेंट से आए हैं, एक ही दिन उनका जन्म हुआ है, एक ही परिवार में वो है, एक ही समय में वो आए है, उसके बावजूद भी एक बहुत ग्रीडी होता है और एक उदार होता है, एक नॉटी होता है और एक काम यानी कि शांत होता है। दोनों में इतना फर्क कैसे क्या? जन्म से ही दोनों में इतना फर्क कैसे क्या? क्योंकि पिछले जन्मों की जो स्मृतियां है वो आत्मा पे अंकित हुई है और उस आत्मा ने उस स्मृतियों को कैरी किया है। इससे ये प्रूव होता है कि आत्मा शाश्वत है। शरीर तो उसे जान नहीं सकता है क्योंकि शरीर खुद एक चैतन्य नहीं है। शरीर जन्म लेता है और मरता है, लेकिन आत्मा जो है वो शाश्वत रहती है। तीसरा सत्य है आत्मा के बारे में, soul is the doer of karma, यानी कि आत्मा अपने कर्मों का करता है। जब ये तीसरा सत्य श्रीमद जी बताते हैं कि साधकों के मन में फिर से सवाल आता है कि आत्मा अपने कर्मों का करता है, ये बात हजम नहीं होती है, क्योंकि वो तो अनअटैच्ड है। एक तो कर्मा अपने आप में एक्टिव होता होगा, या फिर प्रकृति कर्मा करने के लिए प्रेरित करती होगी, या फिर ये कर्म जो है वो आत्मा से बंध जाता होगा अपने आप, या फिर ये सब भगवान की मर्जी से होता होगा। आत्मा कैसे कर्म करती है, आत्मा कैसे अपने कर्मों का कर्ता हो सकती है? Shrimad Rajchandra जी बताते हैं कि आत्मा अपने कर्मों का कर्ता होती है, वही कर्म करने की प्रेरणा देती है, क्योंकि कर्म करने की प्रेरणा वही दे सकता है जो चैतन्य है। कर्म या फिर प्रकृति अपने आप में चैतन्य नहीं है और इसलिए वो कर्म करने की प्रेरणा नहीं दे सकते। जैसे तलवार जड़ है, चैतन्य नहीं है, और इसलिए तलवार खुद होके कर्म नहीं करती है। इंसान डिसाइड करता है कि उसे कब और कहाँ इस्तेमाल करना है। दूसरी बात, ईश्वर यानी कि भगवान कभी भी कर्म करने के लिए प्रेरित नहीं कर सकता, क्योंकि ईश्वर जो है वो अपने आप में एक प्योरेस्ट परम आत्मा है। अगर वो कर्म करने की प्रेरणा देंगे तो उनकी प्योरिटी जो है वो खत्म हो जाएगी, वो कम हो जाएगी। और भगवान किसी को अच्छा कर्म या किसी को बुरा कर्म करने के लिए प्रेरणा क्यों देंगे, वो पार्शियलिटी क्यों करेंगे? वो तो दया के सागर है, वो तो प्योरेस्ट प्योरेस्ट आत्मा है, तो वो कैसे कर्म करने के लिए प्रेरणा दे सकते हैं? कर्म करने की प्रेरणा आत्मा ही देती है जब वो इम्प्योर हो जाती है, जब आत्मा अशुद्ध हो जाती है तब और तभी वो कर्म करने के लिए प्रेरणा देती है। इसका मतलब ये है कि आत्मा अपने कर्मों की करता है। चौथा सत्य, soul is the receiver of the fruits of the karma, यानी कि आत्मा अपने कर्मों का भोक्ता है। जैसे राजचंद्र जी इस सत्य के बारे में बताते हैं तो साधकों के मन में सवाल आता है कि कर्मा अपने आप में चैतन्य नहीं है, तो उसे कैसे पता चलता है कि ये जो क्रिया है इसी आत्मा से हुई है और इसका फल बराबर इसी आत्मा को मिलना चाहिए, यह उस कर्म को कैसे पता चलता है? तो Shrimad Rajchandra जी कहते हैं कि जब आत्मा अशुद्ध हो जाती है तो उससे कर्म करने की प्रेरणा मिलती है और वो ऊर्जा कर्म करने के लिए ऊर्जा उससे बाहर आती है और वो कर्म करने प्रवर्तित होती है और वो कर्म कण जो है आत्मा से पहले से ही जुड़े हुए होते हैं और इसलिए उस कर्म का फल जो है ये उसी आत्मा को मिलता है। फिर वो फल अच्छा हो सकता है या बुरा हो सकता है। कोई भी कर्म कण जो है उस वो बीज है और वो अगर बीज है तो उसका तो फल तो देर सबेर आने ही वाला है। पांचवा सत्य है there is liberation, यानी कि आत्मा के मुक्ति का मार्ग है। तो साधक कहते हैं कि आत्मा कर्म करती है और उसका फल उसे मिलता है, यहाँ तक समझ में आ गया, लेकिन वो जो फल है वो उसे मिलता ही रहेगा क्योंकि आत्मा जन्मों जन्मों से कर्म कर रही है और जब उसका फल उसे मिलेगा तो उसके ऊपर वो फिर से रिएक्ट करेगी और फिर से एक कर्म बनेगा। तो इसका मतलब ये है ये साइकिल कंटिन्यूअसली चलते ही रहेगी और उसे उसके कर्मों का फल मिलता ही रहेगा। तो इससे ये पता चलता है, इससे ये समझ में आता है कि मुक्ति का कोई मार्ग नहीं है, क्योंकि जब वो रिएक्ट करेगी तो कर्म तो होने ही वाला है, कर्म होगा तो उसका फल मिलने ही वाला है और फिर से फल मिलेगा, रिएक्ट होगी आत्मा और फिर से कर्म होगा। तो इससे ये समझ में आता है, ये डाउट आता है कि मुक्ति का कोई भी मार्ग नहीं है। तो Shrimad Rajchandra जी बहुत खूबसूरत तरीके से बताते हैं कि शुभ और अशुभ कर्म करने से फल मिलता है। यहाँ तक अगर समझ में आ गया तो शुभ और अशुभ कर्म से जब हम खुद को विड्रॉ कर लेते हैं तो उसका भी फल मिलेगा, क्योंकि विड्रॉ करना, खुद को रोकना, ये भी तो एक कर्म है और उसका भी फल मिलेगा और वो फल होता है मुक्ति का। और इससे आत्मा अपने ओरिजिनल नेचर में वापस आ जाती है। वो मोक्ष, वो परमानंद, वो जो प्योरिटी की अवस्था है, उसकी ओरिजिनल जो अवस्था है उसमें वो वापस आ जाती है। और आखिरी सत्य Shrimad Rajchandra जी बताते हैं, there is a path of liberation, आत्मा के मुक्ति का मार्ग है। जब यह सत्य Shrimad Rajchandra जी बताते हैं तो साधकों के मन में सवाल आता है कि जन्मों जन्मों के कर्म है, संचित कर्म है जन्मों जन्मों के, और अलग-अलग संप्रदायों में, अलग-अलग फिलोसॉफीज में मुक्ति के अलग-अलग मार्ग बताए हैं, तो कौन सा मार्ग डेफिनेट है ये कैसे पता करें? पूरी तरह से कंफ्यूजन है माइंड में, तो कोई भी मुक्ति का सही मार्ग हमें दिखाई नहीं देता है। तो Shrimad Rajchandra जी बताते हैं ये सिर्फ हमें हमारे अज्ञान की वजह से प्रतीत होता है। हम अपने आप को कर्मों से एकरूप कर लेते हैं या आत्मा को शरीर से एकरूप कर लेते हैं, शरीर ही हमारी आत्मा है ऐसा हम मानने लगते हैं। इस अज्ञान की वजह से हमें ऐसा प्रतीत होता है। कर्म की गांठें तीन प्रकार की होती है, उन्हें पहले हमें समझना होगा तो मुक्ति का मार्ग भी हमें समझ में आ जाएगा।
अटैचमेंट, एवर्जन एंड इग्नोरेंस यानी कि आसक्ति, द्वेष और अज्ञान, ये तीन प्रमुख कर्म की गांठें हैं जिसकी वजह से कंटिन्यूअसली हमसे कर्म होते ही जाता है। लेकिन जब हम डिस्पैशन वाली यानी कि वैराग्य वाली ज़िंदगी जीने लगते हैं, एनलाइटमेंट यानी कि आत्मज्ञान हम प्राप्त करने लगते हैं, तो ये कर्म की गांठें अपने आप छूटने लगती है। और आत्मज्ञान यानी कि सोल एटर्नल है, आत्मा शाश्वत है, कॉन्शियस है यानी कि चैतन्य है, and avoid from all illusion यानी कि सारे भ्रमों से दूर है। ये जब आत्मज्ञान हमें होने लगता है, सिर्फ बुद्धि के लेवल पर नहीं, पूरी तरह से जब तक इसे हम आत्मसात नहीं कर लेते हैं। और ये कैसे आत्मसात होगा? कांस्टेंट प्रैक्टिस ऑफ अवेयरनेस, क्षण पर क्षण हम ये अवेयर रहते हैं, हमारे आत्मा के स्वभाव के बारे में अगर हम अवेयर रहते हैं तो वो आत्मज्ञान हमें होने लगता है। और यह यात्रा तब आसान हो जाती है जब हम किसी जीवंत ट्रू सदगुरु के पास जाते हैं, उसका मार्गदर्शन हासिल करते हैं, तो ये यात्रा हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाती है। दोस्तों, ये जो छह सत्य मैंने आपको बताए, इसके बारे में और भी बहुत सारे सवाल शायद हो सकता है आपके मन में आए, क्योंकि इतने शॉर्ट में ये बता पाना बड़ा मुश्किल है। अगर मैं और डिटेल में बताऊं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मेरा मकसद सिर्फ इतना ही था कि इस बुक को आप ज़रूर पढ़ें, बहुत ही क्लैरिटी आएगी और आपके सारे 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 सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे जब आप ये बुक पढ़ोगे। मैंने जस्ट एक छोटा सा प्रयास किया, जब आप पूरा डिटेल में इसे पढ़ते हो तब बहुत ही ज़्यादा क्लैरिटी आपके माइंड में आ जाती है। उम्मीद करता हूँ ये बुक आप ज़रूर पढ़ेंगे। अगर आपको खरीदनी है तो उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले एपिसोड में एक बहुत पावरफुल वीडियो के साथ, एक बहुत पावरफुल किताब के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।